Hey everyone, welcome back to my channel Riza's Kitchen Flavours. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी moong dal ke ladoo. इसे बनाना बहुत ही इजी है। जब भी आपको स्वीट्स खाने का मन हो आप इसे झटपट बना सकते हैं। तो देर किस बात की, चलिए फिर हेल्दी और टेस्टी लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं।
अगर आप सबको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, साथ में आप बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको मेरी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगी।
यहाँ मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में वन कप सोक्ड मूंग दाल डालेंगे। मूंग दाल को टू आवर्स के लिए वाटर में सोक किया था और उसके बाद दाल को अच्छे से वॉश करके सारा एक्स्ट्रा वाटर ड्रेन कर लिया है। दाल को फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स तक ड्राई रोस्ट करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब एक ग्राइंडर जार में रोस्टेड मूंग दाल को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फिर इसमें ten to fifteen almonds, ten to fifteen काजू भी डालेंगे। आप अपनी चॉइस से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। अब इसको दरदरा ग्राइंड कर लेंगे, इसका फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। आप देख सकते हैं कितना दरदरा दिख रहा है। आप सबको भी ऐसे ही दरदरा ग्राइंड कर लेना है। यहाँ मैंने कढ़ाई में टू टीस्पून घी डाला है और उसमें अब मूंग दाल का पाउडर बना के रखा था उसको ऐड कर रही हूँ। अब इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। टेन टू ट्वेल्व मिनट्स तक ऐसे ही चलाते रहें जब तक थोड़ा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। देखिए मेरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। चलिए फिर आगे के प्रोसेस में। अब एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। वन टीस्पून Cardamom Powder डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें one cup powder sugar add कर रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर शुगर अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मल शुगर लेके ग्राइंड करके उसका पाउडर बना सकते हैं। अब एक बार मिक्स कर लेंगे। वन टीस्पून देसी घी ऐड कर रही हूँ। दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चेक कर सकते हैं अपने हाथ में लेके आपके लड्डू बन पा रहे हैं या नहीं। अगर आपके लड्डू नहीं बन पा रहे हैं तो थोड़ा सा और इसमें घी डाल लें। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लड्डू बन के रेडी हो गया है। मैंने यहाँ स्मॉल साइज़ के लड्डू बनाए हैं, आप चाहें तो बड़े भी लड्डू बना सकते हैं। यहाँ मैं आलमंड से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं अपनी चॉइस से। आप देख सकते हैं कितना शानदार दिख रहा है। आप इसको एयर टाइट कंटेनर में वन मंथ तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप सब भी इस हेल्दी और टेस्टी रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं आप सबको कैसा लगा। अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।